हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम यूरोपीय कलाकारों के बारे में बताएंगे, उनका डेट ऑफ बर्थ के बारे में बताएंगे, जो आने वाले pgt के एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो सबसे पहले हम आपको गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाई देना चाहते हैं। और चलते हैं कि जो आज का हमारा जो क्वेश्चन है, जो पढ़ने का तरीका कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। यहाँ पे यूरोपीय चित्रकार के नाम लिखे हुए हैं और ये पुनरुत्थान कला से संबंधित कलाकार हैं। फ्रा एंजेलिको, फ्रा एंजेलिको का जो जन्म है तेरह सौ सत्तासी में हुआ था, चौदह सौ पचपन में इनकी मृत्यु हुई थी और ये फ्लोरेंस के कलाकारों में सबसे विशेष रूप से जाने जाते हैं दोस्तों। दूसरे हैं मसाचियो। मसाचियो दोस्तों, इनका जो जन्म है चार सौ, सॉरी दोस्तों, चौदह सौ एक में इनका जन्म हुआ था और चौदह सौ अट्ठाईस में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये दोस्तों ज्योतो और ब्रुना, ब्रुनालेस्की के कला से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और इनकी जो मृत्यु हुई थी दोस्तों बहुत ही कम उम्र में हो गई थी, लेकिन बहुत ही कम उम्र में इन्होंने बहुत सी ख्यातियाँ प्राप्त कर ली थी। नेक्स्ट है सांद्रो वेत्तिचेली। दोस्तों सांद्रो वेत्तिचेली चौदह सौ पैंतालीस में इनका जन्म हुआ था और पंद्रह सौ, सॉरी दोस्तों, चौदह सौ पैंतालीस में जन्म हुआ था, पंद्रह सौ दस में इनकी मृत्यु हुई थी। लियोनार्डो दा विंची दोस्तों, इनको कौन नहीं जानता, इनको पूरे विश्व में ये एक बहुत महान कलाकार माने गए, जो कि कला के क्षेत्र में ही नहीं विज्ञान के भी क्षेत्र में, कवि के रूप में, न जाने किस किस रूप में ये जाने गए। इनका जन्म देख लीजिए चौदह सौ बावन में हुआ था, पंद्रह सौ उन्नीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट है माइकल एंजिलो। दोस्तों माइकल एंजिलो ये भी फ्लोरेंस में इनका जन्म हुआ था, चौदह सौ चौहत्तर में इनका जन्म हुआ था, पंद्रह सौ चौंसठ में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनके पिता एक न्यायाधीश थे और इनके कलाकृतियों के बारे में दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। जितने भी आर्टिस्टों के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं दोस्तों, इनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अभी सिर्फ हम डेट ऑफ बर्थ के बारे में जानकारी देना चाह रहे थे आप लोगों को, ताकि pgt का जो क्वेश्चन है आ रहा है उसमें आप लोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा।
राफेल सांजियो राफेल सांजियो दोस्तों मतलब पुनरुत्थान काल के, उच्च पुनरुत्थान काल के ये तीनों कलाकार बहुत ही मतलब नामी कलाकार थे। लियोनार्डो दा विंची जिसमें सबसे पहले आते हैं, उसके बाद से माइकल एंजिलो, उसके बाद से राफेल। तो देखिए दोस्तों, राफेल जो है चौदह सौ तिरासी में इनका जन्म हुआ था, पंद्रह सौ बीस में इनकी मृत्यु हुई थी। पेरुजिनो की चित्रशाला में इन्होंने कार्य किया, सीखा था अपना। जॉर्जियोन, दोस्तों जॉर्जियोन जो है वेनिस कलाकार है और चौदह सौ छिहत्तर में इसकी जन्म हुई थी, पंद्रह सौ दस में इसका मृत्यु हुआ था। और इसे बंसी बजाना बहुत ही पसंद था और इसने अपने जो कलाकृतियाँ तैयार की हैं वो संगीत से ही संबंधित ज़्यादातर हैं। इसके बारे में हम आगे डिटेल बताएंगे। जो संबंधित संगीत से संबंधित बहुत सारी इनकी कलाकृतियाँ हैं, जैसे कि संगीत सभा, मेंडोलिन वादक, संगीत पार्टी आदि, इस तरीके के बहुत सारी पेंटिंग इनकी हैं जॉर्जियोन की। नेक्स्ट है टीशियन। दोस्तों टीशियन चौदह सौ सत्तासी में जन्म हुआ था, पंद्रह सौ उन्नीस पंद्रह सौ छिहत्तर में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये जो है जियोवानी बेलिनी का बेलिनी का शिष्य रहे हैं ये। नेक्स्ट है Jacques Louis David. Jacques Louis David, इनका जन्म दोस्तों 1748 में और 1825 में इनकी मृत्यु हुई थी। ये लोग दोस्तों यहाँ से नौ शास्त्रीयवाद कलाकार में ये लोग गिने गए हैं। दाविद के जो चित्र थे दोस्तों सामाजिक तथा राजनीतिक क्रांति को दर्शाता था। अंतावाइन जा ग्रास, अंता अंतवाइन जा ग्रास सत्रह सौ इकहत्तर में इनका जन्म हुआ था, 1835 में इनकी मृत्यु हुई थी और ये दाविद के शिष्य थे। Jean Auguste Dominique Ingres, Jean Auguste Dominique Ingres दोस्तों 1780 में इनकी जन्म जन्म हुआ था और अठारह सौ सड़सठ में इनकी मृत्यु हुई थी। नौ शास्त्रीयवाद के दूसरे मुख्य कलाकार इनको जाना गया जीन अगुर्त डोमिनिक अग्र को। नेक्स्ट है madam Elizabeth Louise Vigee Lebrun. Madam एलिजाबेथ लुइस विगी लीवर, इनका जन्म दोस्तों 1745 में हुआ था, 1842 में इनकी मृत्यु हुई थी। जेरी कार्ल थ्योरो थ्योरो थियोडोर दोस्तों स्वच्छंदवादी कलाकार हैं ये। जेरी कार्ल थियोडोर सत्रह सौ इक्यानवे में इनका जन्म हुआ था, 1824 में इनकी मृत्यु हुई थी। ये फ्रेंच स्वच्छंदवाद अग्रदूत इनको कहा जाता है दोस्तों। जेरी कार्ल को फ्रेंच स्वच्छंदवाद का अग्रदूत भी कहा जाता है। Ferdinand Victor Eugene Delacroix, Ferdinand Victor Eugene Delacroix दोस्तों सत्रह सौ अंठानवे में इनका जन्म हुआ था, अठारह सौ तिरसठ में इनकी मृत्यु हुई थी। ये भी फ्रांसीसी कलाकार थे और ये द्रेलाका के चित्र शैली से ज़्यादा प्रभावित थे और ये बहुत ही एक्सपेरिमेंटल आर्टिस्ट थे दोस्तों, बहुत ही प्रगतिशील आर्टिस्ट थे फर्डिनाल्ड विक्टर यूगेल द्रेलाका जो है। नेक्स्ट है दोस्तों जोसेफ जोसेफ मलोर्ड विलियम टर्नर। बहुत ही टफ होता है दोस्तों इन लोगों का नाम याद करना, साथ में डेट ऑफ बर्थ याद करना, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है ताकि आप लोग पढ़ के और वीडियो देख कर भी उस चीज़ को दिमाग में बैठाएं। जोसेफ मलोर्ड विलियम टर्नर दोस्तों इनका जो जन्म है 1775 में हुआ था, अट्ठारह सौ इक्यावन में इनकी मृत्यु हो गई थी विलियम टर्नर की। ये लैंडस्केप आर्टिस्ट हैं। टर्नर जो है दोस्तों एक नाई के पुत्र थे। इनका जन्म जैसे मैंने बताया सत्रह सौ पचहत्तर, तेईस अप्रैल सत्रह सौ पचहत्तर में हुआ था और ये बहुत ही सुंदर लैंडस्केप जाने गए। इनके साथ एक और थे जिनका चर्चा भी हम आगे करेंगे दोस्तों, थॉमस ग्रिटिन। थॉमस ग्रिटिन दोस्तों 1775 में इनका जन्म हुआ था, 1802 में इनकी मृत्यु हो गई थी। ग्रिटिन एक रस्सी फैक्ट्री के मालिक का पुत्र थे और ये टर्नर के समकालीन ही जलरंग चित्रकार थे।
Peter de Windt, Peter de Windt जो है ये स्टेफोर्डशायर के स्टोन नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। पीटर डी विंट का सत्रह सौ चौरासी में और अट्ठारह सौ उनचास में इनकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों। डेविड कॉक्स, डेविड कॉक्स जो है बर्मिंघम के निकट डेरीडेंट में इनका जन्म हुआ था और ये तेज हवा, आंधी, तूफान जैसे चित्रों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। इनका जन्म सत्रह सौ तिरासी में हुआ था, अट्ठारह सौ उनसठ में इनकी मृत्यु हो गई थी डेविड कॉक्स की। नेक्स्ट है जॉन कॉन्स्टेबल। दोस्तों जॉन कॉन्स्टेबल 1876 में जन्म हुआ था और अठारह में इनकी मृत्यु हो गई थी। जॉन कॉन्स्टेबल जैसे हमने बताया था दोस्तों टर्नर के साथ, यही दो एक लैंडस्केप आर्टिस्ट थे जो बहुत ही ज़्यादा उस समय फेमस थे। और आज भी जब भी हम लैंडस्केप की चर्चा करते हैं तो सबसे पहले इंग्लिश चित्रकारों में टर्नर और कॉन्स्टेबल का नाम पहले आ जाता है। कॉन्स्टेबल जो है भूमि चित्रण के लिए जाने जाते हैं और लैंड टर्नर जो है बादल चित्रों के लिए, सॉरी दोस्तों, पानी के लिए जाने जाते हैं, समुद्र के लिए जाने जाते हैं, बादलों के लिए कांस्टेबल जाने जाते हैं। तो दोस्तों कांस्टेबल का जो जन्म हुआ था ग्यारह जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में हुआ था और मृत्यु जो है अठारह सौ सैंतीस में हुआ था। Richard Park Wennington, Richard Park Wennington 1802 में इनकी, इनका जन्म हुआ था दोस्तों। नेटिंगम के निकट अर्नोल्ड में हुआ था। इनके पिता एक व्यक्ति चित्रकार थे और माता शिक्षिका थी। 1802 में इनका जन्म हुआ था और 1828 में इनकी मृत्यु हुई थी। और ये अपने चमकदार ओजपूर्ण रंग योजना के लिए जाने जाते हैं। जॉन क्रोम, जॉन क्रोम दोस्तों नॉर्विच में इनका जन्म हुआ था 1738 में और अट्ठाईस अट सॉरी अट्ठारह सौ उनतीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये एक जुलाहे के पुत्र थे, निर्धन जुलाहे के पुत्र थे, मतलब गरीब थे।
John Sell Cotman, John Sell Cotman जो है ये व्यापारी के एक पुत्र थे। सत्रह सौ बयासी में इनका जन्म हुआ था। अठारह सौ बयालीस में इनकी मृत्यु हो गई थी। विलियम ब्लेक, विलियम ब्लेक जो है सत्रह सौ सत्तावन में इनका जन्म हुआ था। इनको अलौकिक अनुभवों का चितेरा कहा गया है दोस्तों। विलियम ब्लेक को अलौकिक अनुभवों का चितेरा कहा गया है। जब ये केवल चार वर्ष के थे तो एक खिड़की में उसे ईश्वर का मुख दिखाई दिया था और वो भय से कांपने लगा, लगे थे। एक बार एक वृक्ष की शाखा पर झूलते देवदूत मिल गए। इसके पश्चात महान ईसाई संत के दर्शन हुए। इन अनुभवों का उस, उनके कला पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा दोस्तों, इसलिए इनको अलौकिक अनुभवों का चितेरा कहा गया है विलियम ब्लेक को, जिनका जन्म सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था, अठारह सौ सत्ताईस में इनकी मृत्यु हुई थी। आज का हमारा ये आखिरी क्वेश्चन था दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आया होगा, तो प्लीज़ कमेंट में लिखिए और मेरे चैनल को अगर आप तक अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए ताकि इस तरीके का ये वीडियो हमारा आप तक पहुंच सके। और ये वीडियो हमारा कैसा है, क्या इस पे हमें आगे काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, प्लीज़ कमेंट में लिखिए। बताइए हमें कि हम क्या इसके आगे और मतलब इस पे कार्य करें, एक्सपेरिमेंट करें कि और किस तरीके से आप लोगों को नए नए वीडियो बना के हम देख सकते हैं आर्ट हिस्ट्री से संबंधित, आर्ट एंड क्राफ्ट से संबंधित। तो दोस्तों मिलते हैं नए नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।